सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट bodybuilding चैनल। तो मेरा नाम है असीम, आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider और आज मैं आप लोगों के सामने ronnie coleman की जो स्पीच थी Arnold Classic 2021 के अंदर हिंदी में आप लोगों को बताने वाला हूं, उसको ट्रांसलेट करने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से जितना हो सके इस वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे, जो कि bodybuilding के बहुत बड़े फैन हैं और ronnie coleman के बहुत बड़े फैन हैं। तो सबसे पहले ronnie coleman स्टेज पर आते हैं और फेमस वर्ड्स अपने कहते हैं स्टेज पर आके, ये बड़ी लाइट वेट। और उसके बाद रॉनी कहते हैं मैं आर्नोल्ड को thank you कहना चाहूँगा। और बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि आपके हिसाब से ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम कौन है, और मैं कहता हूँ Arnold greatest of all time है। और लोग मुझसे कंफ्यूज होकर पूछते हैं कि हमें तो लगा था कि आप अपना नाम बोलोगे कि आप ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम हो, पर नहीं, मैं ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम नहीं हूँ। मेरे हिसाब से आर्नोल्ड हैं the greatest body builder of all time, क्योंकि आर्नोल्ड के टाइम पे वो टेक्नोलॉजी नहीं थी जो कि मेरे टाइम पे थी। जो आर्नोल्ड ने जब bodybuilding करी थी तो उस टाइम पे उतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी और उन्होंने जो भी bodybuilding करी थी अपने हार्डवर्क और प्योर डेडिकेशन के साथ करी थी और उनके पास जितनी भी नॉलेज अवेलेबल थी उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया। पर जब मैंने bodybuilding जब शुरू करी थी तो मेरे से पिछले जितने भी बॉडी बिल्डर्स थे मैंने उन लोगों की हेल्प ली थी, जैसे कि डोरियन येट्स और ली हेनी की। और मेरे टाइम पे बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी उस टाइम पे आ गई थी, तो मेरे को थोड़ी बहुत हेल्प मिल गई थी। पर आर्नोल्ड ने जितनी भी bodybuilding करी वो सेल्फ मेड बॉडी बिल्डर हैं और उन्होंने प्योर हार्डवर्क और डेडिकेशन किया है। तो मेरे हिसाब से आर्नोल्ड है greatest body builder of all time. तो फ्रेंड्स, उसके बाद ronnie coleman अपनी वाइफ के बारे में कहते हैं, मैं अपनी वाइफ के बारे में कुछ शब्द कहना चाहूँगा। तो मेरी शादी उनके साथ 2017 में हुई थी और उनके साथ मेरे दो बच्चे हैं एंड मेरी वाइफ मेरी बहुत सपोर्ट करती हैं। उन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प करी है। वो मेरे लिए खाना बनाती हैं, घर को ऑर्गेनाइज रखती हैं और बच्चों को स्कूल लेके जाती हैं और कभी-कभार मुझे भी लेके जाने देती हैं उनको स्कूल। और उनके सपोर्ट के बिना मैं यहाँ पर नहीं होता। उसके बाद ronnie coleman आगे बोलते हैं कि बहुत से लोगों को लगता है कि bodybuilding एक इंडिविजुअल स्पोर्ट है, क्योंकि हम लोग पसीना बहाते हैं जिम के अंदर, मेहनत करते हैं, कार्डियो करते हैं, वेट लिफ्टिंग करते हैं, पूरी डाइटिंग करते हैं एक शो के लिए। हम लोग हार्डवर्क और डेडिकेशन सिर्फ अपने लिए करते हैं। पर मेरे हिसाब से bodybuilding एक इंडिविजुअल स्पोर्ट नहीं है, क्योंकि मेरी जिंदगी में बहुत सी हेल्प लोगों ने मेरी करी है और उनकी हेल्प के बिना मैं यहाँ पर नहीं होता, मैं इस मुकाम पर नहीं होता, मैं 8 बारी मिस्टर ओलंपिया का चैंपियन नहीं होता अगर मुझे हेल्प नहीं मिली होती तो। और जितने भी लोगों ने मेरी हेल्प करी है, अगर उन्होंने मेरी हेल्प नहीं करी होती तो शायद मैं एक बारी भी मिस्टर ओलंपिया नहीं जीत पाता। हाँ, पर मैं ये चीज़ डिनाई नहीं करूँगा कि मैंने बहुत मेहनत करी है, मैंने खूब पसीना बहाया है, मैं जिम के अंदर खूनम खून हो गया था, खासकर जब मैं स्क्वाट्स करता था और बहुत ज़्यादा पेन में रहता था उस वक्त। और उसके बाद ronnie coleman अपनी माँ के बारे में कहते हैं, मैं अपनी माँ के बारे में कुछ कहना चाहूँगा।
मेरी माँ मेरा सारा खाना बनाती थी और वो सबसे टेस्टी खाना होता था। भले ही वो जिम वाला खाना नहीं होता था, वो डाइट फूड नहीं होता था, पर उस खाने में उनका प्यार होता था और वो वाला खाना खा के मुझे शक्ति मिलती थी। और आप लोग जानते होगे कि हम बॉडी बिल्डर्स छः से सात बारी खाते हैं दिन के अंदर। तो मेरी माँ ने मेरी बहुत हेल्प करी थी और सिर्फ मेरी माँ ने हेल्प नहीं करी थी, उसके साथ साथ मेरी बहनों ने भी मेरी काफ़ी हेल्प करी है मेरे बॉडी बिल्डिंग करियर के अंदर। मेरा एक फ़ैन क्लब होता था जिसके अंदर मैं टी शर्ट साइन करता था, पर जब मेरे पास टाइम नहीं होता था तो मेरी बहनें मेरी टी शर्ट्स साइन करती थी मेरे फैंस के लिए। और मेरी दो सिस्टर्स हैं और दोनों ही सिस्टर्स ने मुझे खूब सपोर्ट किया है और वो भी उतने ही रिस्पॉन्सिबल हैं जितने कि मेरी माँ है मेरे आठ बारी मिस्टर ओलंपिया के लिए। तो उसके बाद रोनी कहते हैं कि मैं आर्नोल्ड क्लासिक 1994 से आ रहा हूँ एंड उसके बाद मैंने एक भी साल मिस नहीं करा है आर्नोल्ड क्लासिक का। यहाँ तक कि मेरी आठ सर्जरियाँ भी हुई थी, मेरी बैक सर्जरीज, तीन गले की सर्जरी और तीन हिप सर्जरीज, पर मैं हमेशा आया और मेरे हिसाब से ये दुनिया का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग शो है। और मैं ओलंपिया के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि मैं आठ बारी मिस्टर ओलंपिया चैंपियन रह चुका हूँ, पर मेरे हिसाब से आर्नोल्ड क्लासिक है the best body building show. और मैं स्पॉन्सर्स को थैंक यू करना चाहूँगा जिसने कि इतना बढ़िया कॉन्टेस्ट ऑर्गेनाइज करा है। और दोस्तों उसके बाद ronnie coleman एंड के अंदर अपनी स्पीच में कहते हैं, और मैं आखिर में यही कहना चाहूँगा कि ये मेरी ज़िंदगी का बेस्ट अवार्ड जिससे मुझे सम्मानित किया गया है, क्योंकि हर साल मैं यही सोचता था कि मुझे कब लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिलेगा, पर अब फाइनली मुझे ये अवार्ड मिल गया है और मेरे से ज़्यादा खुश और कोई नहीं है इस टाइम पे। और बस एंड के अंदर मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा, और दोस्तों उसके बाद ronnie coleman रोना शुरू हो जाते हैं स्टेज के अंदर, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और उनको आर्नोल्ड संभालते हैं स्टेज पे। तो वो एंड के अंदर अपनी मदर को बोलते हैं कि माँ मुझे finally lifetime achievement award मिल गया है, थैंक यू दोस्तों। तो गाइज ये थी ronnie coleman की स्पीच हिंदी के अंदर। अगर आपको ये वाली स्पीच अच्छी लगी और आपको कुछ इंस्पिरेशन मिली इस स्पीच से तो इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए, सब्सक्राइब करिए भारत का best body building channel. And दोस्तों आप लोग इस वीडियो को जरूर शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे, जो कि बॉडी बिल्डिंग के बहुत बड़े फैन हैं और ronnie coleman के खासकर बहुत बड़े फैन हैं। तो मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.